दोस्तों, अगर आपका YouTube channel monetize हो जाता है उसके बाद आप बहुत ज़्यादा खुश होते हो और भूल जाते हो ऐसी बातों के जो कि आपके YouTube channel पे करना जरूरी होता है। अगर आप खुशी-खुशी के चक्कर में वो सेटिंग्स नहीं करोगे तो हो सकता है आगे चल के आपको प्रॉब्लम्स आ जाए। मैं इस वीडियो में आपको 6 ऐसे पॉइंट बताने वाला हूं जो कि आपको करने भी है और समझने भी है। काफ़ी सारे जो लोग हैं वो परेशान रहते हैं। आपको बताना चाहूँगा, जब किसी भी क्रिएटर्स का YouTube channel monetize होता है और वो सबसे पहले ये सोचता है कि बस मेरा बैंक ऐड हो जाए गूगल एडसेंस में, जो कि गलत है। उससे पहले आपको 5 ऐसे पॉइंट है जो आपको अपने YouTube channel पे अप्लाई करने पड़ेंगे। बैंक ऐड करने से पहले कई बातों का जानना जरूरी होता है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको यहाँ पे 6 पॉइंट बताने वाला हूं। तो 6 पॉइंट आप सुन लीजिए, अपनी नॉलेज को इंक्रीज कर लीजिए और इन फ्यूचर आपको कुछ भी प्रॉब्लम्स नहीं आने वाली। बट उससे पहले एक ही बात बोलना चाहूंगा, अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं किया लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर से कर दो, क्योंकि आपको पता है कि हम यहाँ पे यूट्यूब टिप्स आपको प्रोवाइड कराते हैं और अच्छी और रियल नॉलेज आपको देते हैं। बात करते हैं नंबर 1 पॉइंट की, इसको बोलते हैं गूगल एड्स। जब आपका चैनल Monetize हो जाता है तो आपको यहाँ पे इस तरह से दिखाया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यह Monetization सेक्शन और यहाँ पे इस तरह से आपको ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको किस तरह की सेटिंग्स करनी है मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा। जल्दी जल्दी से कॉन्टैक्ट पे आपको जाना है और यहाँ पे जो Monetization ऑन दिखा रहा है ये यहाँ पे ऑफ दिखाएगा आपको। आपको क्या करना है, इस पे क्लिक करना है और सेलेक्ट ऑल पे क्लिक करना है, एडिट में जाना है और यहाँ पे Monetization सेक्शन में जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑन करना है और जैसे आप ऑन करोगे और यहाँ पे एडिट पे जाके और यहाँ पे आपको जाना है, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, यह है एड सेटिंग, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे अपडेट टाइप ऑफ ads पे क्लिक करना है और यहाँ पे ओवरप्ले ads, स्पॉन्सर कार्ड और स्किपेबल वीडियोस एड और यहाँ पे नॉन स्किपेबल वीडियोस एड पे सभी पे आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद अपडेट्स पे क्लिक कर देना है। सबसे पहला पॉइंट है, ये आपको करना जरूरी है। काफी सारे क्रिएटर्स आपने सुना होगा कि भाई स्किपेबल एड ऑफ कर दो या फिर आप नॉन स्किपेबल एड कर दो। तो आप आपको बता दूं कि यहाँ पे क्रिएटर स्टूडियो आ चुका है। अब यहाँ पे कोई भी इनवैलिड क्लिक एक्टिविटी का खतरा नहीं होता है, चाहे आपके चैनल पे 10 व्यूज आए, चाहे 15 आए, चाहे 50 आए, कितने भी आए, अब इनवैलिड क्लिक एक्टिविटी उसी की होती है जो जानबूझ के अपने YouTube channel पे बार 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 गूगल एड्स पे क्लिक करता है, क्लिक करता है, क्लिक करता है, अपनी वीडियोस को देखता है, बार बार क्लिक करता है। अगर एक दो बार आपने देख ली तो फर्क नहीं पड़ेगा, अगर बार बार आप ट्राई करोगे तो ये आपको दिक्कत हो सकती है। इसीलिए सारे एड्स को आप इनेबल कर दो, कर देना चाहिए। अब दोस्तों बात करते हैं नंबर 2 पॉइंट के बारे में। ये पॉइंट हर एक क्रिएटर्स के लिए जरूरी है जिनका चैनल Monetize हो चुका है।
क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि आपके यूट्यूब चैनल पे एक हज़ार सब्सक्राइबर, चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम हो चुका है, Monetization हो चुका है। अब आपका यूट्यूब चैनल रैंक करना चाहिए। काफ़ी सारे क्रिएटर्स को पता है कि भाई उनका यूट्यूब चैनल का जो रैंक है वो कर रहा होता है, बट कई सारे क्रिएटर्स को नहीं पता होता। जब आपका यूट्यूब चैनल बड़ा हो जाएगा, एक दो लाख सब्सक्राइबर हो जाएंगे, तब आपको समझ आएगा ओ माय God, अगर ये ये बात मुझे पहले पता होती तो मैं शायद इस प्रॉब्लम को दूर कर लेता है। तो यहाँ पे आपको बता दूं कि आपके यूट्यूब चैनल का जो नाम है वो आपको सही से रखना है। रखने का मतलब आप समझिए, मैं आपको स्क्रीन पर लेके चलता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा इसरार मलिक, तो यहाँ पे इसरार मलिक क्लिक करूंगा और यहाँ पे देख लेना, कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमारा जो यूट्यूब चैनल है उसके नाम से पहले से एक दो लाख सब्सक्राइबर वाला पहले से कोई चैनल हो और हम भी उसी नाम से बना रखा हो। और कई बार तो ऐसा होता है कि आपका चैनल का जो रैंक ही नहीं होता है। तो आपको सबसे ज़रूरी होता है कि अगर आपका यूट्यूब चैनल ऊपर रैंक कर रहा है तो यहाँ बहुत अच्छी बात है। अगर रैंक नहीं कर रहा है और उसको रैंक कराना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा और यहाँ पे जाने के बाद में ये है settings, इस पर क्लिक करना पड़ेगा। Settings पे चैनल पे जाना पड़ेगा और यहाँ पे जो कीवर्ड्स है वो आप डालिए यहाँ पे, और उसके बाद अपलोड डिफ़ॉल्ट्स में जाने के बाद में नीचे आपको जाना है और यहाँ पे आपको अपने यूट्यूब चैनल का नाम डालना है। ये मैंने एक्चुअली नाम चेंज किया था, तो यहाँ पे आपको ये जो टैग्स है ये तो मैंने ऐसे डाल रखा है, बट आपको यहाँ पे इसरार मलिक और ऐसे इसरार मलिक जरूर डालना है, एक विदाउट स्पेस के एक स्पेस के साथ। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। अगर आपका यूट्यूब चैनल यहाँ पर रैंक हो रहा है तो अच्छी बात है, अगर रैंक नहीं हो रहा है तो आपको खुद रैंक कराना है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये एक स्ट्रेटजी आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है इसरार मलिक, ठीक है। तो आपको क्या करना है, चैनल पे क्लिक करना है। चैनल पे क्लिक करने के बाद आपका चैनल का नाम आ जाएगा। बार बार आपको ऐसे क्लिक करना है, ठीक है। अलग अलग आईडी से करोगे ज़्यादा बेटर है। इस पर क्लिक करने के बाद में, इस पर क्लिक करने के बाद में, उसके बाद आपके चैनल का नाम आ गया, यहाँ पे क्लिक करना है। इसका मतलब है कि आप यहाँ पे क्लिक कर रहे हो और आपके चैनल का जो रैंकिंग सिस्टम है वो ऊपर की तरफ जा रहा है। अगर आप आठ से दस दिन लगातार कर लोगे तो आपके चैनल की जो रैंकिंग है वो बढ़ेगी, क्योंकि आप बार बार क्लिक कर रहे हो और यूट्यूब के एल्गोरिदम को पता लगेगा कि इसकी जो रैंकिंग है वो ज़्यादा आ रही है, क्लिक ज़्यादा आ रहा है, ऊपर करता चला जाएगा, यानी कि आपके चैनल को रैंक करता चला जाएगा। उसके बाद बात करते हैं तीसरे पॉइंट के बारे में। ये पॉइंट काफी जरूरी है। पहले ये करना नहीं होता था, बट अब ये करना पड़ता है। अगर आप इसको नहीं करोगे तो आपके डॉलर ज्यादा कटेंगे, आपका टैक्स ज्यादा लगेगा, इसलिए भाई ये आपके लिए काफी जरूरी है। तो मैं आपको लेकर चलता हूं गूगल एडसेंस में। जब भी आपका यूट्यूब चैनल Monetize होता है तो आपको इस तरह का नोटिफिकेशन मिलता है। तो यहाँ पे मैनेज टैक्स इंफॉर्मेशन में जाना पड़ता है। अगर आपको नहीं पता है कि टैक्स फॉर्म कैसे भरते हैं तो मैंने ये वीडियो बना रखी है, इस वीडियो को आप देखिए, इसको देख के आप आराम से टैक्स फॉर्म को भर सकते हो। तो ये काफी जरूरी है। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे फोर्थ पॉइंट के बारे में। ये पॉइंट है गूगल एडसेंस वेरिफिकेशन, इसको बोलते हैं गूगल आइडेंटिटी वेरिफिकेशन। आइडेंटिटी का मतलब है कि अगर मुझे इसको वेरीफाई करना है तो मेरे नाम से ही वेरीफाइड होगा, यानी कि एक इंसान के नाम से ही यहाँ पे वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स लगाने पड़ेंगे, या तो पैन कार्ड लगाइए, या आप लगाइए वोटर कार्ड आईडी, या फिर आप पासपोर्ट लगाइए, या ड्राइविंग लाइसेंस लगाइए। ये चार ही आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगाने पड़ेंगे। अगर आप आधार कार्ड लगाओगे तो ये रिजेक्ट हो जाएगा और कोई डॉक्यूमेंट यहाँ पे नहीं है। पासपोर्ट भी आप लगा सकते हो, ठीक है। और आपको बता दूं कि अगर आपको आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना नहीं आता तो ये वीडियो आप देख सकते हो, इसको देख के आप आराम से अपनी गूगल आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कर सकते हो। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे पांचवें पॉइंट के बारे में। ये पॉइंट है गूगल एडसेंस एड्रेस वेरिफिकेशन, इसको बोलता है एडसेंस पिन। जब आपका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाता है तो आपके घर पे गूगल एडसेंस पिन आता है और उस पिन के अंदर एक कोड होता है, वो कोड आपको यहां पे डालना पड़ता है गूगल एडसेंस में। कई बार ये एडसेंस पिन आपके घर पे नहीं पहुंचता है तो आपको कुछ इश्यूज आते हैं, तो उसके लिए ये वीडियो देख सकते हो, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, रिसेंड कर सकते हो। या फिर दूसरा भी तरीका है, अगर आप यहाँ पे आपके घर पे तीन बार हो गया आपका एडसेंस पिन नहीं पहुंच रहा है तो ये वाली वीडियो देख सकते हैं, ईमेल के द्वारा आप यहाँ से इसको वेरीफाई कर सकते हो। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे सिक्स पॉइंट के बारे में, ये है बैंक ऐड। अब कई सारे बंदे ये बोलते हैं कि मेरा आइडेंटिटी वेरिफिकेशन नहीं हुआ है और मेरा यहाँ पे गूगल एड्रेस वेरिफिकेशन पिन भी नहीं हुआ है, तो ऐसे में बैंक ऐड का ऑप्शन नहीं आता। बैंक ऐड का ऑप्शन तभी आता है जब आपका गूगल आइडेंटिटी वेरिफिकेशन हो जाता है। कई बार पहले भी आता है, अगर हो अगर पहले आ रहा है तो आप डाल सकते हो बैंक ऐड का ऑप्शन, ठीक है। तो कई सारे बंदों का नहीं आता तो वो परेशान हो जाते हैं, तो परेशान नहीं होना है। सबसे पहले आपको आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना चाहिए, उसके बाद आपको गूगल एडसेंस पिन को वेरीफाई करना चाहिए, उसके बाद सबसे बाद में आप यहाँ पे बैंक ऐड करें। बैंक ऐड करना जरूरी होता है और अगर आप यहाँ पे प्राइवेट बैंक करोगे तो ज़्यादा बेटर है। जनधन जो अकाउंट होता है वो आप यहाँ पे ऐड ना करें, Punjab national bank, SBI bank, ये सब आप कर सकते हैं अगर आपका अकाउंट सेविंग में है। अगर आप यहाँ पे HDFC, ICICI bank, Axis bank, अगर इस तरह के बैंक ऐड करोगे तो इसकी सर्विस काफ़ी अच्छी मिलती है और दो से तीन दिन के अंदर ही आपके बैंक अकाउंट में आ जाती है। अगर यहाँ पे एसबीआई का करोगे आप या फिर आप पंजाब नेशनल बैंक का करोगे तो आठ आठ दिन भी लग जाते हैं आपके बैंक अकाउंट में आने में, ठीक है। तो इसीलिए ये काफ़ी जरूरी है जो सिक्स पॉइंट मैंने बताए हैं। अगर आपको प्रॉपर वे में नहीं पता कि बैंक ऐड कैसे होता है तो ये वीडियो आप देख सकते हो, इस वीडियो को देख के आप अपना बैंक को ऐड कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे मैं उम्मीद करता हूँ सारी जानकारी आप समझ गए होंगे। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो ये जो बटन है ना, इस बटन को आप सब्सक्राइब करो और लाइक करो वीडियोस को, comment करके जरूर बताना कि आपके कितने सब्सक्राइबर हैं। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।